हेलो एवरिवान वेलकम टो माई चैनल यह देखे फ्रेंड स्टार शेप में यह छह कली में मैंने यह कंप्लीट किया है और बहुत ही सुंदर डिजाइन है और बिल्कुल ही बनाने में बहुत ही आसान है जो भी मेरी बैन बिगनर्स हैं बनाना चाहती हैं वो भी इस डिजाइ में आपने पट्टी थोड़ी सी पतली लेनी है यह देखिए इसके लिए देखे फ्रेंड्स मैंने यहां पे दो कलर की चुन्नी का यूज किया है और इतनी चोड़ी-चोड़ी मैंने इसमें एक-एक इंच की पटियां बनाई है ऐसे पटियां बनाके आप ऐसे रोल बना ल करेंगे यह देखिए हमने एक सिंपल नोट लगा ली है नोट लगाने के बाद ऐसे आपने फंदे डालने हैं यह देखिए दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा बारा फंदे पर मैं आपको बताऊंगी इसमें फंदोगा कोई भी इसाब नहीं है फ्रें जोड़े के इसाब से डाली जितना भी आपको बड़ा बनाना है उतने ही आप इसमें फंदे डाल दीजिए जितना भी आपको बड़ा छोटा बनाना है मैं बारा फंदे पर आपको बताऊंगी यह देखिए फस्ट रो से ही हम अपना इसमें डिजाइन स्टार्ट कर लेंग देखिए एक फंदा हमने यहां पे पट्टिकोला पेट लिया और एक फंदा हमारा यहां पे बढ़ गया बढ़े वेफंदे को भी काउंट करेंगे एक दो ध्यान से देखिए तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा और यह बारा एक फंदा हम पीछे छोड़ देंगे, बारा फंदे हमने बनानी यह आपके फंदे जितने आप डालोगे उतने फंदे आपके यहां पे रहेंगे एक हम आगे बढ़ाएंगे तो एक हम पीछे छोड़ देंगे अब देखिए यही से हम पलट लेंगे फस्ट वाले को उतारेंगे और यह जो पट्टी है जिसकी आपने नोट लगाई थी चाओ तो आप इसको काट दीजिए हम इसके अंदर ही इसको ऐसे रोल कर लेंगे बहुती सफाई के साथ यह बनकी कम्प्लीट होगा इस साइड से भी हम यह सारे फंदे उल्टे उल्टे बना लेंगे बारा फंदे से भी काफ़ी बड़ा बनके कम्प्लीट होगा जितना भी आपको बड़ा बनाना है आप इसे बना लेजी बिल्कुल सेम तरीका रहेगा बनाने का यह देखिए बड़े वे फंदे को भी हम ऐसे ही बना लेंगे अब देखिए फिर से हम यहाँ पर लपेटेंगे और फंदा हमने यहाँ पर दूसरा फंदा बढ़ा लिया दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नौ दस ग्यारा और यह बारा और यह देखिए एक फंद हमने पहले छोड़ा था एक हमने फिर से इसमें छोड़ दिया और हम यही से वापस से मुड़ जाएंगे एक बार और देख लीज़े इस साइड से सारे इफंदे हम ऐसे बना लेंगे आप इसको फ्रेंड्स एक कलर से भी बना सकते हो मैंने जैसे यह दो कलर का यूज किया है दो कलर में भी बना सकते हो और अलग अलग रंगों से भी यह आप कली बना सकते हो यह देखिए बढ़े वए फंदे को फिर से हम बना लेंगे फिर से देखिए हर बार आपने ऐसे ही यहां पर लपेट लेंगे यह तीसरा फंदा हमारा यहां पर बढ़ गया अब देखिए दो तेन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा और यह बारा यह तीसरा फंदा हमने फिर से छोड़ दिया यहीं से पलट जाएंगे इस साइड से भी मैं इस रोखो बना के हम हर बार कितरा कम्प्लीट करेंगे देखिए फिर से देखिए यह हमने यहां पर फोर्थ फंदा बढ़ा लिया दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा और यह बारा फिर से मैंने यह फंदा यहां पर छोड़ दिया चार फंदे हमारे बढ़ गए चार फंदे हमारे पीछे छोट गए जितने भी फ्रेंड्स आप फंदे डालो आपने इसी तरीके से आपने आपने बनाना है यह देखे फिर से हमने यहां पर पांचमा फंदा हमने बढ़ा लिया देखे एक, तो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा और यह बारा एक फंदा हमने फिर से छोड़ दिया यहीं से पलट लेंगे इस साइड़ से इसे भी स्रोखो बना की कम्पलीट करेंगे देखे फ्रेंड्स छटा फंदा हम बढ़ाएंगे लपेट लिया और यह देखे जब भी आप साड़ी और चुमनी से बनाओगे तो ऐसे हम इसमें अपना जोइंट लगाएंगे दूसरी पट्टी लेंगे और इसके अंदर ऐसे हम रोल करतेंगे देखे तीन चार पांच छे साथ आट नो दस ग्यारा और यह बारा एक फंदा हम फिर से छोड़ देंगे इसी तरीके से फ्रेंड्स मैं उपर यहाँ पर पांच फंदे और बढ़ डालूंगे चैपंदे हमारे यहाँ पर बढ़ गए है और देखे देखे शैपंदे हमने पीछे छोड़ दे हैं पांच फंदे मैं और बढ़ाईएंगे च्छटा फंदा जब मैं बारमा फंदा जब मैं बढ़ाईए तो मैं आपको दिखाऊंगे बिल्कुल सेम इसी तरीके से पांच uh वार और मैं 5 टे भराँगे और 5 लाहोंगे बढ़ाँगे और 5 पने हमारे पीछे चूट जाएंगे और हमारे ग्यारा फंद याहा पर बढ़ जांगे मैं थोडह से इसको बना लेती हूँ मैं फिर मैं आपको आगे बताऊंगे यह देखिए, एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आठ, नो, दस, और यह ग्यारा, ग्यारा फंदे मैंने पीछे छोड़ दिये हैं, अब देखिए, यह आगे के हमारे बारा फंदे हैं, एक फंदा मैं और बढ़ाऊंगी, लास्ट वाला बारमा फंदा, यह देखिए, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा और यह बारा, बारा फंदे फ्रेंट्स हमने यहाँ पे आगे बढ़ा लिये हैं, और यह आप देख सकते हो, एक, दो, तीन, चार, पांच, और छे, बारा फंदे ही मैंने पीछे छोड़ दिये हैं, यह देखिए, यह एक क आप देखिए, यही से वापस से मोड़ जाएंगे, द्यान से देखिएगा, वीडियो को पूरी देखा करो, बहुती आसान डिजाइन, और अगर आप मेरे चैनल पे नई हो, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, बैल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ता कि मेरी वीडियो का नोटिफकेशन आप मिसना करो, यह देखिए, इस रो में जितने आप फंदे डालोगे, आपके डबल फंदे यहां पे हो जाएंगे, अब हम क्या करेंगे, जो हमने फंदे बढ़ाई हैं, जितने भी आप फंदे डालो, मैंने बारा डाल ले थे, बारा फंदे में गटा दूँगी, ध्यान से देखिए, दो का एक कर दिया, एक, दो, तेन, चार, पांच, छे, साथ, साथ, साथ फंदे मैंने गटा लिये हैं, यह देखिए, फिर सेम जॉइंट लगाएंगे, ऐसे रोल कर लेंगे, आठ, नौ, दस, ग्यारा, और यह बारा, यह देखिए, बारा फंदे मैंने यह आपे गटा दिये हैं, अब देखिए, एक, दो, तीन, चार, पांच, और एक यह, और एक यह, छै, बारा फंदे हमारे बच गई हैं, यह बचे हुए फंदे जो हमने के करके छोड़ रखे हैं, इनको भी हम ऐसे बना लेंगे, जितने भी आप फंदे बढ़ाओ, आपने यहाँ पे एक ही बार में सारे फंदे गटाने हैं, और यह सारे फंदे हम ऐसे बना लेंगे, ढान से देखेगा, लास्ट वाले को फ्रेंड्स आप कमी बनाएगा, पट्टी को पीछे करके इसको मैं ऐसे ही उतार लोगी, एक साइड से हम इसको बनाएगे, नहीं तो यहाँ पे होल बन जाएगा, यह देखिए, एक पत्ती हमा मैं यहाँ से आपको एक कलर और लगाना बताऊंगी, तो वो हम कैसे लगाएंगे, वो आप देख लीजिए, यह देखिए, और इस पत्ती को भी मैं इसी के अंदर मैं ऐसे रोल कर दोंगे, या आप यहाँ पे पिछे की साइड में दबा की इसको पक्का भी कर सकते हो, जब अगली कली बनाएंगे, तो आपकी पत्ती यहीं पे रहेगी, तो आप इसी को यूज कर लेजी, अभे देखिए, दूसरा कलर मैंने यहाँ पे लगा लिया है, यह भी मेरी, यह देखिए, הם डबल शेड की चुणनी है, दो मेने डबल शेड की लिए है आप प्लेन भी ले सकते हो और एक डबल शेड की रेक प्लेन भी ले सकते हो जो भी आपके पास हो उसी से डिजैन बन जाएगा ये देखिए फिर से हम अगली पट्टी को बनाना स्टार्ट करेंगे जी देखिए हमने फंदा हम आपे बढ़ा लिया और यह हम पीछे तक चले जाएंगे जैसे हमने स्टार्टिंग की थी बिल्कुल ऐसे ही एक फंदा आगे बढ़ा लिया और एक फंदा हम पीछे छोड़ देंगे यही से वापस मुड़ जाएंगे यहाँ पे जितने भी आपने फंदे डाले हो जैसे हमने यहाँ पे 12 फंदे बढ़ाए थे तो यहाँ पे भी हम 12 फंदे बढ़ा लेंगे 12 फंदे हमारे पीछे चूट जाएंगे फिर उसके बाद जैसे हमने यहां पे फंदे गटाई हैं लास्ट में सारे फंदे आप गटा लीजे जितने भी आपने डाले हैं और बनाते हुए नीचे की तरफ आज़ेए और फिर जो भी आप color लगाओ मेरे पास यह color है मैंने एक इस से बनाया है और एक red से बनाया है तो ऐसे ही फिर यह पट्टी आपकी यहीं पे रहेगी और यहीं back side से आप color को change कर लेजिए तो यह देखिए इतना सुंदर यह design बना है कोई भी इसमें जोल नहीं आया है और किसी भी size में आप इसे बना सकते हो पूरा बनाने के बाद देखिए friends फंदों को हम बंद कर लेंगे ऐसे ही हमने जैसे फंदे गटाई थे बिल्कुल सेम वैसे ही हम यह सारे फंदे अब बंद कर लेंगे यह देखिए बिल्कुल इसी तरीके से हम ने यह सारे फंदे बंद करने है यह देखिए लास्ट का फंदा भी हम ऐसे घटा देगे और यह पत्ती है इस पत्ती को ऐसे इसमें से निकालके यहाँ पे ऐसे पक्का कर देगे यह देखिए फंदे हमारे बंद हो गए हैं अब हमें क्या करना है यह देखिए किसी भी साइड से इसमें हमारा इस पत्तिकों में काट तूँगे सिलाई में हम इसको पक्का कर देगे नोट इस पे लगा दी है अब यह देखिए किसी भी साइड आपको इसमें नोट नजर नहीं आएगी यह देखिए तो अब हमें क्या करना है यह जो लास्ट में मैंने फंदेबंद किये हैं यह वाले हमने पार्ट खुला छोड़ना है जैसे हमारा यह है हमने यहां से यह जो म ये वाला भी और ये भी ऐसे ही खुला रहेगा तो मैं यहां से यहां तक इसकी सिलाई करूँगी यह देखिए बिल्कुल हम उपर से यहां से हम इसकी सिलाई कर देंगे तो देखिए यह उपर का मैंने पार्ट खुला छोड़ दिया है यहां से लेके यहां तक मैं इसकी सिलाई करूँगी यह बिल्कुल हमारा जो चैन वाला फंदा है इसमें से हमने थ्रेड को डालना है यह आपको अलग से दिखाई देगी तो मैं इसको यहां से यहां तक सील लेते हूँ फिर मैं आपको सिदा करके दिखाऊँगी यह देखिए सील के मैंने इसे कम्प्लीट कर लिया है बहुत सुंदर इसकी लुक आई है आप देख सकते हो तो फ्रेंड्स आपको डिजाइन कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताइए पसंद आया हो तो प्लीज इसे लाइक कर लीजिए चैनल पे नए हो तो सबस्क्राइब कर लीजिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए डिजाइन के साथ तेंक यू